Hello and welcome to Bake with Nitu आज हम एक easy sweet recipe बनाएंगे ये recipe South India में काफी famous है और इसको Samia Paisam बोजा जाता है और ये बनाने में काफी आसान है तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं सबसे पहले मैंने पैन में यहां पर 4 टेबल स्पून घी लिए घी को हलके से गरम कर लेंगे उसके बाद मैंने डाला है इसमें काजू काजू को हलका सा ब्राउन होने देंगे उसके बाद हम इसमें डालेंगे किश्मिश किश्मिश और काजू को अच्छे तरह से भूल लेंगे इसके बाद हम इसको अलग से निकाल लेंगे और साइड में रख लेंगे इसी पैन में हमने लिया है एक कब वर्मिसली, वर्मिसली काफी आसानी से मिल जाता है बाजार में वर्मिसली को भी हम सुने रहा होने तक भून लेंगे भी में इसके बाद मैंने इसमें डाला है तीन कब दूद, दूद डालने के बाद एक बॉइल आने तक रुखिए और उसके बाद मैंने यहां पे डाला है आधा कब चीनी डालने के बाद हम इसको पांच मिनिट तक पका लेंगे और मेक शूर करें इसको स्टर करते रहे ताकि यह दूद जोए बाहर ना गिरे थाना यह आसान रेसिपी आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो दूशेर लाइक और सब्स्राइब तो मैं चैनल झाल